Hey guys, hi, this is Abhishek, master teacher officer Vedantu. कैसी चले बच्चों जिंदगी, कैसे हो मेरे शेरो शेरनियों? Welcome to a धमाकेदार सेशन। Now I know कि भाई मैं बड़े स्क्रीन पे नहीं हूँ, लेकिन आज मजा उतना ही आने वाला है क्योंकि आज हम करने वाले हैं ग्रेविटेशन चैप्टर के हर एक एनसीईआरटी एक्सरसाइज का सवाल, ठीक है, और पूरा सॉल्व करेंगे। कुल मिलाकर आपके एनसीईआरटी में 22 सवाल है एनसीईआरटी के एक्सरसाइज में, लेकिन उनमें से जो आखिरी दो सवाल है वो रिलेटिव डेंसिटी से रिलेटेड है। अगर आप पुराना टेक्स्ट बुक इस्तेमाल कर रहे हो, मेरे ख्याल से नए टेक्स्ट बुक में वो डिलीटेड है ऑलरेडी। रिलेटिव डेंसिटी का टॉपिक आपके सिलेबस में फिलहाल नहीं है, तो वो आखिरी दो क्वेश्चंस को छोड़कर बाकी जो 20 के 20 सवाल है आज हम करने वाले इस सेशन के अंदर। तो क्या आप लोग रेडी हो? एक एक करके पूरा करेंगे, एक एक करके फोड़ते रहेंगे। तो रेडी हो तो बोलो जोर से बल्ले बल्ले, शुरू करते हैं आज का सेशन ऑन टाइम, ठीक है। नाउ uh, ये सेशन लाइव नहीं है, हम लाइव चला रहे हैं इसको, बट ये लाइव नहीं है, do not worry about it. But मुझे लगा कि यार वो लाइव वाली फीलिंग मैं ला सकता हूँ इस सेशन में। तो नमस्ते, welcome to this session. बल्ले बल्ले बोल रहे हो ना चैट में, मेरे को पता है, ए, पता है मेरे को। तो हर एक सेशन में रहना, कोई भी टॉपिक में आपको डाउट है, कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट है, वो हम यहाँ पर कर देंगे, ठीक है। तो complete solution of every single question we are gonna do it today with a with the concept behind that particular question, ठीक है। और ये पूरा सेशन कुल मिलाकर 30 मिनट्स 35 मिनट्स का होगा, उससे ज्यादा नहीं, so don't worry about it. करें शुरू फिर, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। भाई साहब दिख रहा है आपको ना मस्त सेशन? ठीक है, चलो सेशन दिख रहा है, बराबर है भाई। तो बल्ले बल्ले के साथ शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करना दोस्तों के साथ, लाइक करना वीडियो को, सब्सक्राइब करना चैनल को, बहुत जरूरी है क्योंकि आपके लिए फ्री है, मेरे लिए प्राइसलेस है। करना जरूर। कमेंट्स में मुझे बताना कि आपको ऐसा ही पूरा एनसीईआरटी क्वेश्चंस का session, motion, force and laws of motion और वर्क एनर्जी पावर के लिए भी चाहिए कि नहीं, साउंड के लिए भी चाहिए कि नहीं, let me know in the comment section. मेरे ख्याल से force and laws of motion मैंने कर लिया है, देख लेना एक बार, देख लेना, बता देना मेरे को, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। हाँ भाई, पहला सवाल आपका इस पूरे चैप्टर में ये रहा आपके सामने, का है <clears throat> How does the force of gravitation between two objects change when the distance between them is reduced to half? है ना, कि मान लो अगर आपके सामने दो ऑब्जेक्ट्स है, एक बड़ा ऑब्जेक्ट एक छोटा ऑब्जेक्ट, जिन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है भाई, आर है, ठीक है। अब ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? ये होता है capital G capital M small m upon R square. अगर मान लो यहां पर डिस्टेंस को आधा कर दिया, यानी कि डिस्टेंस आपके दोनों के बीच में अब आधा हो गया है, and now the distance is R by two, तो ग्रेविटेशनल फोर्स के बीच में, ग्रेविटेशनल फोर्स में क्या बदलाव आएगा? तो यहाँ इस फॉर्मूला में डाल देते हैं, F G is equal to capital G capital M small m upon आधा हो गया आपका रेडियस, तो आर बाई टू का होल स्क्वायर। अब इसकी वैल्यू कितनी आएगी भाई, capital G capital M small m divided by R by two, जब ब्रैकेट से बाहर आएगा क्या आएगा, आर का स्क्वायर बन जाएगा और टू का स्क्वायर चार हो जाएगा। अब फाइनल आंसर ये चार ऊपर चले जाएगी, तो four G M M upon R square आपकी वैल्यू आ जाएगी। यानी कि आपका जो gravitational force G M M upon R square था, अब four times G M M upon R square हो गया, यानी कि आपकी ग्रेविटेशनल फोर्स चार गुना बढ़ चुकी है। और ये मेरे ख्याल से कॉमन सेंस के हिसाब से भी सही होना चाहिए। क्यों? क्योंकि भाई पता है हमें अगर दो ऑब्जेक्ट के बीच में डिस्टेंस कम हो जाएगा तो ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ जाएगी ना, चांद अर्थ के करीब आ जाएगा तो और ज्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ जाएगी।
अगर हम किसी ब्लैक होल के पास चले जाएंगे तो भाई वो हमें खींच लेगा, तो पता है हमें डिस्टेंस कम होगी, ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ जानी चाहिए। तो डिस्टेंस आधी होती है, ग्रेविटेशनल फोर्स चार गुना हो जाता है। बहुत सारे बच्चे और मैं भी खुद यहाँ पर ये मिस्टेक करता था कि आर बाई टू का स्क्वायर नहीं करता था। बहुत सारे लोग भूल जाते हैं कि भाई यहाँ पर आर के ऊपर एक स्क्वायर लगा हुआ है, है ना। चलो अब आगे बढ़ते हैं तो क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। और जो मैंने लिखा है उसके साथ साथ एक प्रॉपर सोल्यूशन मैंने यहाँ पे मेंशन की हुई है, और ये पूरा पूरा पीडीएफ आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। भूलिएगा मत, ठीक है, भूलोगे तो मार खाओगे, भूलना बिल्कुल नहीं। आगे बढ़ते हैं second question. Gravitational force acts on you know all objects in the, यार ये मैं दूसरा कलर क्यों नहीं चूज कर पाता, बुरा लगता है मेरे को यार, सिर्फ एक ही कलर चूज कर पा रहा हूँ, ठीक, कोई बात नहीं। Gravitational force acts on all objects in proportion to their masses. Why then a heavy object does not fall faster than a light object? That's a very interesting question. देखो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, uh, जितना ज्यादा भारी होगा आपका ऑब्जेक्ट उतना ही ज्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स होगा। क्यों? क्योंकि देखो ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला होता है, जैसे हमने अभी सीखा, capital G capital M small upon R square. अब मान लो कोई चीज अर्थ पे गिर रही है तो ये बड़ा एम जो है मास ऑफ अर्थ है और छोटा एम ऑब्जेक्ट का मास है। जितना ज्यादा ऑब्जेक्ट का मास होगा उतना ज्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स होगा, है ना, क्योंकि भाई देखो आप ग्रेविटेशनल फोर्स और ये छोटा मास डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, न्यूमरेटर में है वो, तो बिल्कुल सही बात है। तो फिर यार जब दो ऑब्जेक्ट्स गिरते हैं, भारी ऑब्जेक्ट जल्दी क्यों नहीं पहुंचता आपके जमीन पर और लाइटर ऑब्जेक्ट यू नो धीरे धीरे क्यों नहीं आता? क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स तो भारी ऑब्जेक्ट पे ज्यादा होना चाहिए। तो ऐसा क्यों होता है? जवाब इसका बहुत सिंपल है और वो ये है, आपको याद रखना है कि किसी भी ऑब्जेक्ट पे एक्सेलरेशन कितनी होती है। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो जी है उसकी उसका उसका फॉर्मूला है capital G capital M upon R square. ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के ऊपर है। एक्सेलरेशन क्या होती है यार? ग्रेविटी, ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ना, इसके वजह से हर एक ऑब्जेक्ट अर्थ की तरफ खींचती है, वो फोर्स है, अर्थ की तरफ खींची तो खींच रही है तो एक एक्सेलरेशन के साथ खींच रही है ना। Wherever there is a force there is an acceleration, हमने सीखा हुआ है सेकंड लॉ ऑफ मोशन से, करेक्ट। तो वो एक्सेलरेशन कितनी है? ये इतनी है, G M upon R square जितनी है। इसमें अगर आप <coughs> एक्सक्यूज मी, इसमें अगर आप देखोगे तो भाई इसमें छोटा एम है ही नहीं, ये जो छोटा एम है वो इस फॉर्मूला में है ही नहीं, there is no small m there, यानी कि आपका acceleration due to gravity does not depend upon the mass of the small object, it only depends upon the mass of the earth और द बिगर ऑब्जेक्ट जो खींच रही है, समझ रहे हो? तो अब बड़ा ऑब्जेक्ट गिरे, हैवी ऑब्जेक्ट गिरे, लाइट ऑब्जेक्ट गिरे, ठंडा ऑब्जेक्ट गिरे, कोई भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मास पे डिपेंडेंट ही नहीं है कि एक्सेलरेशन उसका क्या है। इसलिए दोनों ऑब्जेक्ट साथ में आते हैं, भारी ऑब्जेक्ट पहले, लाइटर ऑब्जेक्ट बाद में, ऐसा नहीं आता है, ठीक है। तो इसको आप जवाब कैसे लिखोगे? आप लिखोगे since the acceleration due to gravity does not depend upon the mass of the object और the smaller mass, both heavier objects and lighter objects reach the ground at the same time, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, आई होप आपको समझ में आ गया हो। आगे बढ़ते हैं टू क्वेश्चन नंबर थ्री। हाँ, What is the magnitude of the gravitational force between the earth and a 1 kg object on its surface? ठीक है, मान लो कि भाई आपका ये अर्थ प्यारा सा यहाँ पर अर्थ है और अर्थ के ऊपर आपका ये ऑब्जेक्ट यहाँ पर रखा गया है, तो अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स उस ऑब्जेक्ट पे कितना है? ठीक है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स का कितना फॉर्मूला होता है भाई, क्या फॉर्मूला होता है? अभी हमने सीखा capital G capital M small m upon R square. ठीक है, अर्थ का मास जी की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए 6.67 into ten पर minus eleven into capital M कितना है भाई, कैपिटल एम दिया हुआ है देखो 6 इंटू टेन पर twenty four K G, six into ten पर twenty four K G into small m आपको बोला गया कि भाई आपका ऑब्जेक्ट का मास वन के जी है तो वन के जी, ठीक है, डिवाइडेड बाई डिस्टेंस कितना है, आर की वैल्यू है 6.4 इंटू टेन पर सिक्स मीटर, तो 6.4 इंटू टेन पर सिक्स मीटर डिवाइड का होल स्क्वायर, स्क्वायर करना मत भूलना, ठीक है। अब यहां पर अगर आप कैलकुलेशन करोगे तो आप बुड़बक कहलाओगे, आपको लोग बुड़बक बोलेंगे क्योंकि यहां पर कॉमन सेंस का खेल आ गया। यहां पर क्या बताया जा रहा है कि भाई छोटा एम वन के जी है, यानी कि अगर मैं इसी फॉर्मूला में डायरेक्ट एम को वन मान लूं तो मेरा फॉर्मूला क्या बन जाता है, F G will be equal to capital G capital M upon R square. ये तो भाई छोटा छोटा एम वन हो गया तो इंटू वन निकल गया वो बाहर, ठीक है। लेकिन G M upon R square अभी हमने देखा कि भाई वो तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होती है, है ना, जिसका वैल्यू तो हम जानते हैं nine point eight new nine point eight metre per second square है कि नहीं। तो ये वैल्यू यहां पर भी कैलकुलेट करने के बाद मुझे 9.8 ही अप्रोक्सीमेट आनी चाहिए, है कि नहीं। वही तो मैं कह रहा हूं, तो कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं, कॉमन सेंस की बात है। ये सवाल आपको घुमाने के लिए दो मार्क्स आपको ऐसे ही मिल जाएंगे, कैलकुलेट ना करो, सीधा यहाँ पे लिख दो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर लिखे तो गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स निकाल रहे हैं, तो 9.8 न्यूटन आएगी सीधा। अब आप करके देखो, अब आप इसको न्यूमेरिकली करके देखोगे ना तो वैल्यू आपकी आएगी 9.77 के आसपास। अब मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ कि ऐसे पावर वाले फॉर्मूलाज को कैसे करते हैं, क्योंकि पावर वाले फॉर्मूलाज में आपको बहुत सारी डिफिकल्टी आती है। अब कुछ आने वाले सवालों में पावर वाले सवाल होंगे जहां पर मैं आपको करके दिखाऊंगा कि पावर रिलेटेड सवालों को कैसे करते हैं, ठीक है, डोंट वरी अबाउट इट। सबसे मेरा तरीका क्या होता है ना, मैं सारे पावर्स को अलग से कैलकुलेट करता हूं और सारे डेसिमल्स को निकाल देता हूं। I will show you how when we do it. ये सवाल में आपको इसी तरीके से करना था, शॉर्टकट तरीके से करना था, इसलिए मैंने आपको डायरेक्टली बता दिया। Let more questions like this come, I will show you how to do it, ठीक है, डोंट वरी। अब आगे बढ़ते हैं। हम्म। <clears throat> The earth and the moon are attracted to each other by gravitational force. बिल्कुल सही बात है भाई, आपका अर्थ है, आपका मून है, इन दोनों के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स है, जिन जिसका वैल्यू है gravitational force is equal to capital G small m upon R square, ये आपका वैल्यू है, ठीक है भाई। Does the earth attract the moon with a force that is greater और स्मॉलर और the same as the force with which the moon attracts the earth? ये बहुत कॉमन डाउट होता है बच्चों का भी। आपको पता होना चाहिए कि भाई gravitational force between two objects is same.
अर्थ जितने फोर्स से मास को, मून को खींचता है, उतने ही फोर्स से मून भी अर्थ को खींचता है। Gravitational force is an attractive force and it remain same in between both the sides. अब इसको प्रूव कैसे करोगे आप? ठीक है, एक काम करते हैं, let's find out the gravitational force of earth on moon, यानी कि F E M, gravitational force of earth on moon. तो कैपिटल जी, बड़ा मास कौन सा है इसमें, मास ऑफ द अर्थ, छोटा mass mass of the moon, divided by दोनों के बीच में डिस्टेंस मान लो आर है, तो आर स्क्वायर, डन। ठीक है, अब यही सेम चीज अगर मैं मून के लिए लिखूं, what is the gravitational force of moon on earth, gravitational force of moon on earth, क्या वैल्यू आएगी आपको, capital G mass of the moon mass of the earth divided by R square, यही आएगी। तो आप देखोगे ये दोनों इक्वेशंस एक दूसरे से इक्वल है, है ना, दोनों इक्वेशंस एक दूसरे से इक्वल है, इसमें कोई डिफरेंस ही नहीं है। सो ग्रेविटेशनल फोर्स दोनों के, अ, अ, अगर इक्वेशंस दोनों के सेम है, अगर मैं वैल्यू भी डालूंगा तो मेरे को वैल्यू भी सेम ही आएगी, इसकी फाइनल आंसर भी सेम ही आएगी। So gravitational force between them hence proved same रहता है किसी भी दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं to the next question on your screen. Here we go. If the moon attracts the earth, why does the earth not move towards the moon? ये, ये भी अच्छा सवाल है, क्योंकि पिछले सवाल में हमने प्रूव कर दिया that the gravitational force of earth on moon is equal to the gravitational force of moon on earth, है ना, दोनों के बीच में सेम ग्रेविटेशनल फोर्स है। तो भाई अर्थ तो मून को अपनी तरफ खींचती है, जिसकी वजह से मून घूमता है अर्थ की तर-, अर्थ के चारों ओर। तो फिर मून अर्थ को क्यों नहीं खींचता? जब ग्रेविटेशनल फोर्स सेम है तो मून अर्थ को क्यों नहीं खींचता? इसका जवाब बहुत सिंपल है यार, अ, second Newton second law of motion के हिसाब से force is equal to mass into acceleration, है ना। यहां पर हमने देख लिया कि भाई दोनों में फोर्स कांस्टेंट है। फोर्स क्या है? फोर्स यहां पर कांस्टेंट है। तो अगर फोर्स कांस्टेंट हो जाता है तो यहां पर मैं लिख सकता हूं, अ, अ, acceleration is equal to F upon M, है ना। मास को मैं नीचे लेके आया। अब अगर फोर्स कांस्टेंट निकला तो acceleration becomes inversely proportional to mass, यानी कि एक ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन उसके मास से इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इन सिंपल भाषा, भारी ऑब्जेक्ट स्लो मूव करता है, लाइटर ऑब्जेक्ट, अ, ज्यादा तेजी से मूव करता है सेम फोर्स लगाने पर, है ना। अगर इस पेन को मैं ऐसे फेंकूंगा सेम फोर्स से तो आपके आंखों में आके पड़ेगी, लेकिन अगर मैं इसी सेम फोर्स से रॉकेट को फेंकूंगा तो रॉकेट हिलेगी भी नहीं, क्योंकि रॉकेट का मास बहुत ज्यादा है। इसी तरीके से हमारे अर्थ का mass as compare to moon बहुत ज्यादा है, इसलिए उसका acceleration as compare to moon बहुत कम है। तो हाँ, जवाब इसका है कि भाई अर्थ मास के पास जाता जरूर है, लेकिन वो जो, आ, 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 डिस्टेंस है, जो एक्सेलरेशन है ना, नेग्लिजिबल है, 0.000 समथिंग होगा, लेकिन है जरूर, खिंचता जरूर है लेकिन बहुत कम है। ठीक है, बात समझ में आया आपको? चलो भाई, तो इसका जवाब ये है कि since acceleration is inversely proportional to mass of the object, तो since earth has higher mass it has lesser acceleration towards the moon. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं टू क्वेश्चन नंबर 6। बहुत इंटरेस्टिंग सवाल, मजा आता है ना ग्रेविटेशन सवाल करने में मेरे को भी। Now What happens to the force between two objects if the mass of one object is doubled? ये बहुत सिंपल सवाल है तो मैं कर लेता हूँ यहाँ पर। ग्रेविटेशनल फोर्स के साथ ग्रेविटेशनल फोर्स का जनरल फॉर्मूला क्या है? Capital G capital M small m upon R square, ठीक है। अगर कोई भी एक मास डबल हो जाए, कोई भी एक मास अगर डबल हो जाए, बड़ा एम डबल हो जाए, छोटा एम डबल हो जाए, क्या होगा? ठीक है, क्या होगा भाई? तो F G is equal to capital G, मान लो बड़ा मास डबल हो गया, into M divide by R square, आपका ग्रेविटेशनल फोर्स दुगना हो जाता है बस, है ना। देख सकते हो आप, two G M upon R square हो गया, दुगना हो गया, दैट्स ऑल। वही मैं बोला बहुत सिंपल सवाल है और ऐसे सिंपल सवाल आपको आते भी है, ठीक है। The distance between the object is doubled and tripled. अगर दोनों के बीच का डिस्टेंस अगर मैंने डबल कर दिया, ट्रिपल कर दिया, तो कॉमन सेंस के हिसाब से ग्रेविटेशनल फोर्स कम हो जानी चाहिए। देखते हैं कि होता है कि नहीं। तो ग्रेविटेशनल फोर्स में अगर हमने डिस्टेंस को डबल कर दिया तो यानी कि टू आर कर दिया, और वैसे ही अगर हमने डिस्टेंस को ट्रिपल कर दिया यानी कि थ्री आर कर दिया, तो क्या वैल्यू आएगी भाई साहब, क्या वैल्यू आएगी जल्दी बताओ। तो यहाँ पर मेरी वैल्यू आ जाएगी G capital M small m upon bracket के बाहर फोर आर स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पर आपके capital G capital M small m और ब्रैकेट के बाहर नाइन आर स्क्वायर हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर नाइन। तो आप देखोगे आपकी ग्रेविटेशनल फोर्स यहाँ पर चार गुना कम हो चुकी है और यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स नौ गुना कम हो चुकी है, है ना। तो हमारा हाइपोथेसिस बिल्कुल सही था, ग्रेविटेशनल फोर्स कम हो जाती है, डिवाइडेड बाय में आ गया ना, ठीक है। Now the masses of both objects are doubled. भाई अगर दोनों मासेस को डबल कर दोगे तो two M into two M हो जाएगा, आपका ग्रेविटेशनल फोर्स चार गुना हो जाएगा। कितना भाई? चार गुना हो जाएगा, फोर एक्स, करेक्ट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं to the next question, here we go. तो छह सवाल हमने बहुत ही अच्छे स्पीड में कर लिया मेरे ख्याल से। भाई कितना वक्त हो गया? अरे वाह क्या बात भाई, दस मिनट के अंदर छह सवाल कर लिए हमने। हमारा स्पीड तो काफी अच्छा है। तो ऐसे आगे बढ़ते जाते हैं तो हम बराबर थर्टी थर्टी फाइव मिनट्स के अंदर काफी अच्छे सवाल कर लेंगे। बट हाँ, कुछ सवालों में ज्यादा वक्त देना पड़ेगा, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता है कुछ सवाल, but will spend time there, don't worry. कुछ सवाल ईजी है। What is the importance of universal law of gravitation? यार इंपॉर्टेंस तो इन द सेंस बहुत ज्यादा है। जैसे <clears throat> number one, uh, it is the reason behind which uh, every object on earth is on earth, otherwise we will be flowing, uh, floating. So it is because of which, because of earth only we are able to stand on earth. ठीक है, we are pulled towards the earth. Uh, also number two, it is also the reason why moon is revolving around the earth. It is also the reason why solar system exists <coughs> and earth is revolving around the sun. It is also the reason why tides happen because of the moon, है ना। तो ऐसे सारे बहुत सारे इंपॉर्टेंस है ग्रेविटेशन के, और ऐसे बहुत सारे इंपॉर्टेंस और भी है जो हमने अभी तक डिस्कवर किए भी नहीं है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स मैंने यहाँ पर लिख दिए सोल्यूशन के फॉर्मेट में, चिंता मत करिए, है, है पीडीएफ में सब कुछ है, ठीक है। तो डरना नहीं किसी जो जो सर बोल रहे हैं मिस नहीं हो जाएगा, डरो मत, सब लिखा हुआ है, ठीक है। आप डाउनलोड कर लेना हमारे, या तो बस स्क्रीनशॉट ले लो, सिंपल सी बात है, इतना टेंशन क्यों ले रहे हो। पीडीएफ डाउनलोड कर लेना हमारे टेलीग्राम चैनल से, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। What is the acceleration of free fall? सबसे पहले तो ये समझना होता है कि भाई फ्री फॉल क्या होता है। फ्री फॉल तब होता है जब एक ऑब्जेक्ट जमीन की तरफ गिरता है, ऑफकोर्स फॉल है ना, गिर रहा होगा, तो फ्री फॉल तब होती है जब एक ऑब्जेक्ट जमीन की तरफ गिरता है only because of gravitational force.
Only and only because of gravitational force. यहाँ पर हम एयर रेजिस्टेंस को जीरो मानते हैं, अज्यूम किया जाता है कि आपका एयर रेजिस्टेंस नहीं है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स जीरो हो गया, ठीक है, और सॉरी एयर रेजिस्टेंस जीरो हो गया। तो ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से जब ऑब्जेक्ट गिर रही होती है उसमें क्या एक्सेलरेशन होगा, क्योंकि गिर रही है ना ऑब्जेक्ट, तो वो एक्सेलरेशन किसकी वजह से होगी? ग्रेविटी की वजह से, आपके ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से। So in a free fall the acceleration is due to gravity, so the acceleration here is g which is due to gravity. तो इसका फॉर्मूला क्या होता है? Capital G capital M upon R square, जिसकी वैल्यू होती है 9.8 न्यूटन, जो आप जानते हो, है ना। सिंपल, खत्म। 9.8 न्यूटन बोल दिया मैंने, metre per second square, sorry sorry, metre per second square, metre per second square, या। <clears throat> Now ninth question, what do we call the gravitational force between the earth and an object? Earth के gravitational force on an object, मतलब आपके ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स है तो उस फोर्स का नाम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं वेट, है ना। Weight of an object is the gravitational force on that particular object by earth, ठीक है, जिसका फॉर्मूला होता है m इंटू जी, और जहां पर m मास होता है, g acceleration due to gravity होती है, और वेट क्योंकि फोर्स है उसकी यूनिट न्यूटन ही होती है, ठीक है। Tenth question coming on your screen. ये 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 बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है, ये सवाल आपको प्रॉब्ली आएगा मिड टर्म्स में और या तो आपके फाइनल एग्जामिनेशन में फॉर श्योर आएगा, काफी अच्छा सवाल है। Amit buys few grams of gold at the poles as per the instruction of one of his friends. तो भाई मान लो कि ये आपका अर्थ है, अर्थ हमेशा याद रखना कि भाई अर्थ कभी भी गोल नहीं होता है, अर्थ पोल से चपटा होता है, है ना। तो अगर ये अर्थ का रेडियस मैं निकालूंगा तो रेडियस ऑफ द पोल ऐसे होगी और इक्वेटर पे आप देखोगे रेडियस ज्यादा होगी, ठीक है। तो पोल से चपटा होता है, इक्वेटर यानी कि सेंटर से चौड़ा होता है वो, ठीक है। हम्म। He hands, he hands over the same when he meets him at the equator. अच्छा, तो अमित ने क्या किया भाई, सोना खरीदा पोल से और इक्वेटर में आके अपने दोस्त को दे दिया, क्योंकि दोस्त ने बोला था खरीद कराना। तो जब लेकिन यू नो गोल्ड उसने दिया, अमित ने गोल्ड अपने दोस्त को दिया, उसने बोला चालू मत बन भाई, पूरे गोल्ड दे, क्योंकि गोल्ड का वेट कम हो गया। <clears throat> क्यों कम हो गया गोल्ड का वेट, अब बताते हैं क्यों, ठीक है। वेट का फॉर्मूला क्या बताया था हमने? वेट का फॉर्मूला बताया था mass into acceleration due to gravity, ठीक है। अब यहां पे जी का फॉर्मूला क्या है? जी का फॉर्मूला है capital G capital M upon R square, ठीक है। यहां पर हम देख सकते हैं भाई कैपिटल जी और कैपिटल एम तो कांस्टेंट वैल्यूज हैं। कैपिटल जी तो universal law of universal gravitation constant है, 6.67 into ten power minus eleven उसकी वैल्यू है, और वैसे ही mass of the earth constant है 6 into ten power twenty four K G, वो तो बदल नहीं रहा। तो इसके हिसाब से G is inversely proportional to your radius, है ना। यानी कि जहां पर रेडियस कम होगी वहां पे जी ज्यादा होगा, और जहां पर रेडियस ज्यादा होगी वहां जी कम होगी। और जी और वेट का क्या रिलेशनशिप है, यहाँ पे देख सकते हो भाई मास ऑफ एन ऑब्जेक्ट तो कांस्टेंट होती है, वो बदलती नहीं है, mass is always constant throughout the you know universe. तो weight is directly proportional to G.
तो जहां पे जी ज्यादा होगी वहां पे वेट ज्यादा होगा, जहां पे जी कम होगा वहां पे वेट ज्यादा, वेट कम होगा। तो बेसिकली यहां पर पोल पे क्या होता है, रेडियस ऑफ द पोल आप देख सकते हो is less than the radius at the equator, है ना। पोल पे रेडियस कम है, इक्वेटर पे ज्यादा है, जिसके वजह से acceleration due to gravity at pole is greater than the acceleration due to gravity at equator, क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। रेडियस पोल पे कम है तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ज्यादा है और इक्वेटर पे कम है। और क्योंकि acceleration due to gravity pole पे ज्यादा है, वेट भी पोल पे ज्यादा है as compare to weight at equator. तो जब अमित ने सोना पोल पे खरीदा तो उसका वेट मान लो दो केजी था, लेकिन जब इक्वेटर पे आके वही वेट दो केजी का वेट, दो केजी का वेट जब नापा तो दो केजी नहीं कम दिखाया, है ना। वेट मतलब वेट कम दिखाया, मास नहीं। तो वहां पे दो सौ न्यूटन था, यहां पर आकर वेट चेक किया तो भाई वो एक सौ पचास न्यूटन था। पचास न्यूटन कम हो जाता है जब इक्वेटर पे आप आते हो। क्यों कम हो जाता है? क्योंकि इक्वेटर पे रेडियस ज्यादा होती है आपके अर्थ की, जिसकी वजह से एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कम होती है और वेट भी कम हो जाता है। तो ये जो आखिर में मैंने बॉक्स बनाया ना, ये है रीजन और ये है जवाब इसका। ठीक है बेटा, डायग्राम के साथ बनाओगे पूरे मार्क्स मिलेंगे। और इसी बात में एक बार बल्ले बल्ले हो जाए, क्योंकि हमने दस सवाल कर लिए हैं अभी, and after ten questions people, and we did that in I think fifteen minutes, sixteen minutes of time, that is incredible, incredible. और इसमें बहुत सारे एक मार्क के सवाल भी थे, दो मार्क के सवाल भी थे, तीन मार्क के सवाल भी थे। इनफैक्ट ग्रेविटेशन चैप्टर के एक्सरसाइज सवाल करने के बहुत मजे आते हैं। और अभी कुछ देर के बाद हम ये universal of gravitation, free fall से निकलकर इक्वेशंस ऑफ मोशन के सवाल भी करेंगे, जो बहुत कातिलाना होता है। ठीक है, बहुत अच्छे अच्छे सवाल होते हैं। So don't worry, we are gonna do much more interesting questions. हम सारे सवाल करेंगे आपके एक्सरसाइज के। अब तक अगर आपको मजा आ गया हो तो please make sure to hit the like button, share this video, subscribe to the channel. Comments में जरूर बताना जब मैंने पूछा था motion chapter, forces and laws of motion chapter, work energy power, sound का, ऐसे आपको सारा सोल्यूशन चाहिए एनसीईआरटी का कि नहीं, let me know. ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं भाई साहब, ग्यारहवां सवाल करते हैं। Why will a sheet of paper fall slower than one that is crumpled into a ball? यानी कि भाई देखो आपके सामने एक पेपर है जिसको हमने क्रम्पल कर दिया, ऐसे ऐसे चपटा कर दिया, ठीक है, मतलब ऐसे समझ गया ना आप, ठीक है, बॉल बना दिया उसका। दूसरे पेपर को ऐसे ही गिरा दिया, ठीक है। तो ये जो आ, हमने गोल बनाया, ऐसे गोला बनाया इसका पेपर का, वो जल्दी गिर जाता है, लेकिन ये पेपर धीरे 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 गिरती है, ठीक है। तो ऐसा काहे होता है, सवाल वो है। जवाब इसका बहुत सिंपल है, जो क्रम्पल्ड होती है उसका सरफेस एरिया कम होता है। सरफेस एरिया मतलब जो एरिया हवा से एक्सपोज्ड है वो कम होती है, जिसकी वजह से उसके ऊपर एयर रेजिस्टेंस, हवा का जो you know क्या कहते हैं, प्रहार है, उस पर कम होता है, प्रेशर कम होता है। लेकिन जब चीज़ कोई पतली है, पतली सी हल्की सी ऐसी चीज़ जो फैली हुई है वो गिरती है, तो भाई उस पर हवा का प्रेशर ज़्यादा होता है। The best example for this is parachutes. Parachutes अगर आपने देखा हो, पतला सा मटेरियल होता है कपड़े का, लेकिन हवा उसमें इतनी भर जाती है कि वो एक इंसान का वेट यू नो संभाल लेता है और वो धीरे धीरे इंसानों को नीचे ज़मीन पर सेफली पहुंचाती है। क्यों? क्योंकि भाई उसका वो खुलने के बाद उसकी सरफेस एरिया इतनी बढ़ जाती है कि वो हवा को कैप्चर इन करती है और हवा का जो एयर रेजिस्टेंस है ऊपर की तरफ पुश करता है पैराशूट को, और आपका जो स्पीड होता है नीचे गिरने कम हो जाता है और फिर आप सेफली लैंड करते हो। तो हाँ भाई, जो एक फैली चीज़ होती है जिसका सरफेस एरिया ज़्यादा होता है उस पर एयर रेजिस्टेंस ज़्यादा होती है, दैट्स द आंसर। इस वजह से वो धीरे गिरता है और जो चीज़ क्रम्बल्ड होती है इसका सरफेस एरिया कम होता है वो ज़्यादा तेज़ी से गिरता है। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 12, हम्म, gravitational force on the surface of the uh, moon is only one sixth as strong as gravitation on the earth. बिल्कुल सही बात है, ये आपको पता ही है। Weight of the object on earth is 6 times the weight of the object on moon, है ना। अर्थ पे जितना भी आपका वेट है वो मून से 6 गुना ज्यादा है। मून पे आप जाओगे तो आपका वेट 6 गुना कम हो जाएगा, 1/6 हो जाएगा। ठीक है, now what is the weight in newtons of a 10 kg object? Mass यहां पे दिया हुआ है 10 kg on the moon and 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 on the earth. आपका वेट अर्थ पे और मास और चांद पे कितना होगा अगर आपका मास 10 केजी है तो? बहुत सिंपल है भाई, weight of the object on earth is basically mass into acceleration due to gravity. अब 10 केजी का मास है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी 9.8 है, है ना। तो जवाब कितनी हो गई? 98 न्यूटन आपका हो गया weight of the object on earth. अब weight of the object on moon is 1/6 of the weight of the object on earth, है ना। 6 को आप यहां ले आओ, ठीक है, तो क्या हो जाएगा भाई? तो 1/6 और ये हो गया 98 न्यूटन। कर लो भाई कैलकुलेशन, 6 1 जा 6, तीन बच गया, 6 6 जा 36 और 2 बच गया, और 6 3 जा 18, फिर 2 बच गया, 16.33 न्यूटन आपकी वैल्यू आ जाएगी। सिंपल सा सोल्यूशन है ना, मजा आ गया भाई साहब, सही किया ना मैंने? हाँ ठीक है, बराबर है। चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब शुरू हो चुके हैं आपके इक्वेशंस ऑफ मोशन के सवाल। तो मैं जल्दी से आपको रिकैप कर लेता हूं कि आपके इक्वेशंस ऑफ मोशन कौन कौन से हैं। V is equal to U plus A T, यहाँ पे v फाइनल वेलोसिटी है, u इनिशियल वेलोसिटी है, a एक्सेलरेशन है, क्योंकि ये ग्रेविटेशन चैप्टर है, हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लेंगे यहाँ पर, और t टाइम होता है। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ऊपर जाते वक्त नेगेटिव होती है, नीचे आते वक्त ऑब्जेक्ट में पॉजिटिव होती है, क्योंकि जब ऑब्जेक्ट ऊपर जाती है तो वो स्लो कर, स्लो डाउन हो जाती है, उसकी वेलोसिटी कम होती है, क्योंकि एक्सेलरेशन नीचे तरफ खींचता है इसको, डी एक्सेलरेशन करता है वो, तो नेगेटिव लेना होता है। जब ऑब्जेक्ट नीचे आती है तो उसको पॉजिटिव लेना होता है, ठीक है। दूसरा इक्वेशन ऑफ मोशन हो गया आपका s is equal to U T plus half G T square. तीसरा इक्वेशन हो गया v square minus U square is equal to two G S, ठीक है। ये आपका तीन इक्वेशन ऑफ मोशन हो गए, रिकैप कर लिए। अब इसको सवाल करते हैं। A ball is thrown vertically upwards with a velocity of 49 meter per second. एक बॉल को ऊपर की तरफ फेंका गया है with an initial velocity of 49 meters per second.
ठीक है, calculate the maximum height to which it rises. तो हमें कैलकुलेट करने की भाई इसकी मैक्सिमम हाइट मैक्सिमम कितनी है। अब हमें पता है कि जब एक ऑब्जेक्ट ऊपर जाता है मैक्सिमम हाइट पे उसकी आ, क्या कहते हैं वेलोसिटी कितनी होती है, मैक्सिमम हाइट पे उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाती है। तो फाइनल वेलोसिटी जीरो हो गई, ठीक है। और ऊपर जाते वक्त acceleration due to gravity negative लेना है तो minus nine point eight metre per second square. अब कैलकुलेट करो भाई, हो गया बात खत्म। तो पहला क्या निकालना है हमें, maximum height to which it rises. कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल करें? पहला इक्वेशन ऑफ मोशन नहीं कर सकते क्योंकि वहां पर हाइट के बारे में बातें नहीं की गई है, there is no displacement concept. दूसरा इक्वेशन ऑफ मोशन होता है आपका s is equal to U T plus half A T square. T नहीं है हमारे पास, टाइम नहीं है यहाँ पे, तो वो इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो बचता आपका तीसरा इक्वेशन ऑफ मोशन है v square minus U square is equal to two G और मैक्सिमम हाइट निकालनी है। टू ए एस होता है, ए के बदले जी लिया, एस डिस्प्लेसमेंट होते हैं, यहाँ पे हाइट की बात हो रही है तो डिस्प्लेसमेंट हाइट हो गई और मैक्सिमम हाइट की बात हो रही है, है ना। तो यहाँ पर हमें निकालना है मैक्सिमम हाइट, तो h max is equal to v square minus U square divide by two A. हमने ऑलरेडी प्रूव कर दिया है कि वी स्क्वायर यहाँ पे जीरो होगा मैक्सिमम हाइट पे, है ना। तो हाइट मैक्सिमम पे आपकी वैल्यू कितनी आ गई भाई, minus U square by two A, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस यू स्क्वायर कितना है भाई, इनिशियल वेलोसिटी 49 इंटू 49 और divide by two into minus nine point eight. अब 9.8 पांच बार जाता है आपका 49 और 49 फाइव बाई टू होगा, तो बेसिकली 49 इंटू टू पॉइंट फाइव करना है, या तो फिर आप 49 इंटू फाइव बाई टू कर दो, सेम बात हो जाएगी। Let's try it out, ठीक है। यहीं पे कर लेते हैं हम, ये तो कुछ और ही कैलकुलेशन, बट हम यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी 49 इंटू फाइव क्या क्या निकालना है हमें, हाँ हाइट मैक्स है ना। Height max is equal to 49 into five कितनी होती है भाई, नाइन फाइव ज़ा forty five, four carry, five four ज़ा twenty, twenty five, two fifty five by two, two fifty five by two आपकी वैल्यू होती है hundred and twenty two point five metre. ये आपकी मैक्सिमम हाइट हो गई। अब इसके अलावा क्या निकालना है, पहला हो गया, दूसरा total time it takes to return to the surface of the earth, जा के आने में कितना वक्त लेता है, तो जाने के लिए कितना वक्त लेता है वो निकाल लो, है ना। जाने के लिए तो वक्त इजीली निकाल सकते हो आप, क्योंकि यार v is equal to U T, v is equal to U plus G T तो हमें पता ही है। तो जाते वक्त फाइनल वेलोसिटी जीरो हो गई, इनिशियल वेलोसिटी 49 है और जी तो आपको पता ही है माइनस नाइन पॉइंट एट, टी निकालना है, इजी हो गया ना। तो फिर ये टी बन जाता है आपका 49 बाई नाइन पॉइंट एट, तो आपकी वैल्यू आ जाती है t is equal to five seconds, खत्म। दूसरे का जवाब आ गया पांच सेकेंड। बहुत ही लड्डू। अब देखो आपको लगता है कि यार सर मुझे समझ नहीं आता कि मैं कौन सा इक्वेशन ऑफ मोशन का इस्तेमाल करूं। यार सोचो कि क्या दिया गया है, है ना। जैसे मेरे को पता था कि टी दिया नहीं है, टी नहीं दिया है तो पहला इक्वेशन दूसरा इक्वेशन इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, थर्ड करना है। तो क्या दिया गया है उसके बेसिस में आप चॉइस करो कि भाई कौन से इक्वेशन ऑफ मोशन का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि मल्टीपल इक्वेशन ऑफ मोशन इस्तेमाल हो सकते हैं तो कोई भी इस्तेमाल कर लो, दोनों इक्वेशन ऑफ मोशन सही जवाब आएगा आपको, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ, A stone is released from the top of a tower. ठीक है भाई, एक टावर से एक स्टोन को रिलीज किया जा रहा है, फेंका नहीं जा रहा है, रिलीज किया जा रहा है। रिलीज मतलब ऐसे छोड़ा जा रहा है, तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो जाती है। ठीक है, ये बताने के लिए उसने उन्होंने रिलीज लिखा हुआ है। और टावर की हाइट कितनी है भाई? टावर की टोटल हाइट है 19.6 मीटर। कितनी है? 19.6 मीटर। ठीक है, calculate its final velocity just before touching the ground. बहुत ईजी सवाल है, फाइनल वेलोसिटी निकालनी है और टाइम यहाँ पे दोबारा नहीं है, तो आपके पास एक ही ऑप्शन है, third equation of motion, v square minus u square is equal to two g h. जहां पर you square तो जीरो है बताया गया है, तो v square will be equal to two into, अब ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ गिर रही है तो आपकी acceleration due to gravity positive होगी 9.8, सो 9.8 इंटू हाइट कितनी है 19.6। ठीक है, तो v square will be how much यार, two into nine point eight is also 19.6 into 19.6। तो अगर आप इसका स्क्वायर रूट निकालोगे तो उसमें से 19.6 निकल ही जाएगा वैसे। अच्छा, <laughs> इतना इजी सवाल था भाई ये। ओ my god, can you imagine. हाँ ये आ, मेरे ख्याल से नहीं, ये भी इजी है मेरे ख्याल से। एक सेवनटीन क्वेश्चन है जो थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बच्चों को समझ नहीं आता। सेवनटीन है मेरे ख्याल से वो। ये सवाल भी इजी है, करके देखें। चलो, A thrown is vertically up, thrown vertically upwards with an initial velocity of 40 meter per second. ठीक है, एक पत्थर को ऊपर की तरफ फेंका गया है और इसकी इनिशियल वेलोसिटी दी गई है 40 मीटर्स पर सेकेंड। बढ़िया, आगे बताओ। Taking g is equal to 10 metre per second square, लेकिन ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ जा रही है तो हम दिमाग वाले हैं, हम इसकी वैल्यू नेगेटिव लेंगे, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है ना, ऊपर जाते हुए जी नेगेटिव होती है। फाइंड द मैक्सिमम हाइट, हमें दोबारा मैक्सिमम हाइट निकालनी है जो अभी हमारे लिए बाएं हाथ का खेल है, क्योंकि मैक्सिमम हाइट में फाइनल वेलोसिटी जीरो होती है, पता है। ठीक है, और हमें ये भी बताना है what is the net displacement and the total distance covered by the stone. तो मतलब ऊपर जाके वापस आने में कितना डिस्टेंस लगेगा। यार वो तो आप मैक्सिमम हाइट निकाल दो और उसको डबल कर देना तो टोटल डिस्टेंस हो गया। डिस्प्लेसमेंट क्या होगा वो बता देते हैं, चिंता क्यों करते हो, बट ठीक है, let's find the maximum height it reaches. Same जो अभी कुछ देर पहले सवाल किया था हमने, वही करना है यहाँ पर, v square minus u square का ये फॉर्मूला इस्तेमाल होगा। तो v square minus u square is equal to two g h max, और अभी हमने सीख लिया कि भाई we square यहाँ पर जीरो होगी मैक्सिमम हाइट पे, तो आपका एच मैक्स हो जाता है minus u square by two g. ठीक है, अब minus u square by two g क्या होता है भाई साहब, माइनस यू कितना है forty, forty into forty divide by two into g कितनी है माइनस टेन, नेगेटिव नेगेटिव कट गया, टेन वन ज़ा टेन फोर ज़ा टू वन ज़ा टू टू ज़ा, तो आपका मैक्सिमम हाइट यहाँ पे हो जाता है फोर्टी इंटू टू अस्सी मीटर। ठीक है, ये हो गया मैथमेटिकल कैलकुलेशन, कितना हो गया भाई, ये हो गया अस्सी मीटर। तो अब नीचे से ऊपर एटी मीटर्स हुआ, तो ऊपर से नीचे कितना हुआ, 80 मीटर्स। तो यहाँ पर टोटल डिस्टेंस बन जाता है 80 प्लस 80, 160 मीटर। डिस्टेंस कितना हो गया, 80 plus 80 is equal to 160 metre. और डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, डिस्प्लेसमेंट ऑफकोर्स ही बात है भाई जीरो हो गई। क्यों हो गई जीरो? क्योंकि भाई ऊपर गया वापस आ गया, initial and the final position is the same, displacement become zero. ठीक है, डिस्प्लेसमेंट तो आपने पहले चैप्टर पढ़ा हुआ है तो you know about this, correct. चलो बहुत बढ़िया, अब आगे बढ़ते हैं to question number sixteen, another interesting question. ओए होए, हाँ ये मैं बोल रहा था आपको कि मैं इस सवाल में आपको बताऊंगा कि वो पावर वाले फॉर्मूलाज, पावर वाले सम्स कैसे करते हैं, ठीक है। Now calculate the force of gravitation between the earth and the sun. Earth और सन के बीच में आपको ग्रेविटेशनल फोर्स निकालना है। Given that the mass of the earth दी गई है, सन की वैल्यू दी गई है, एवरेज डिस्टेंस भी दोनों के बीच में दिया गया है, सारे वैल्यूज आपके पास है, ठीक है। तो सीधा बिना वक्त बर्बाद किए ग्रेविटेशनल फोर्स का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। क्या है भाई formula, capital G capital M small M upon R square, ठीक है। यहां पर आपके पास जी की वैल्यू पता है आपको 6.67 इंटू टेन पर माइनस इलेवन। बड़ा मास कौन सा है, सन है बड़ा मास, तो 2 इंटू टेन पर थर्टी के जी, 2 इंटू टेन पर थर्टी के जी इंटू छोटा मास क्या है भाई, अर्थ का मास है 6 इंटू टेन पर ट्वेंटी फोर के जी, बढ़िया, डिवाइडेड बाई आर, आर कितनी है भाई, दी हुई है 1.5 इंटू टेन पर इलेवन का होल स्क्वायर। स्क्वायर मत भूलना, मत भूलना। अब मैं कह रहा हूं कि आप सारे पावर्स को एक साथ लाओ और एक साथ कैलकुलेट करो, ठीक है। जैसे मैं सबसे पहले ये डेसिमल निकाल देता हूं, 6.61 से डेसिमल निकाल देता हूं, 667 लिखूंगा मैं आपको, मैं क्या लिखूंगा, 667। आप चाहो तो थोड़ा और ईजी करने के लिए आप 6.7 को 67 लिख सकते हो, वो भी ईजी है, वो भी ठीक है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। But I will go with 667। तो मेरा वैल्यू हो जाएगा 667 इंटू ये 2 इंटू ये वाला 6 इंटू दो डेसिमल मैंने और लिए तो ये 10 पर माइनस इलेवन, 10 पर माइनस थर्टीन हो जाएगा, इंटू टेन पर थर्टी इंटू टेन पावर ट्वेंटी फोर, ठीक है, डिवाइडेड बाई 1.5 का स्क्वायर होता है 2.25, 2.25 इंटू टेन पावर इलेवन, इलेवन का स्क्वायर मतलब टेन पावर इलेवन को पावर से मल्टीप्लाई करते हैं तो इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू हो गया, टेन पावर ट्वेंटी टू। अब मैं यहां से भी अगर डेसिमल निकाल दूं तो क्या होगा, यहां पर 2.25 इंटू टेन पावर ट्वेंटी टू के बदले 2.25 इंटू टेन पावर ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ठीक है। अब मैं वो नहीं कर रहा, मैं काटने के बाद फिर इसको बाद में कर लेता हूं, या तो फिर मैं दोबारा लिख देता हूं आपके कैलकुलेशन के लिए। तो 667 इंटू टू इंटू सिक्स इंटू ऊपर वाले पावर्स को मैं सॉल्व कर देता हूं, तो 10 पर माइनस थर्टीन, टेन पर थर्टी कितना हो जाता है, माइनस थर्टीन थर्टी सत्रह, सत्रह हो जाए टेन पर सेवनटीन, टेन पर सेवनटीन प्लस टेन पर ट्वेंटी फोर कितना हो जाता है, seventeen plus twenty four is thirty four, forty one, ठीक है। तो ऊपर आपको बच जाती है टेन पर forty one divided by two twenty five into ten power twenty twenty, ठीक है। अभी आपने दो पावर ले लिया तो टेन पावर ट्वेंटी टू से टेन पावर ट्वेंटी हो गया, कूल है। अब, अब, अब आपके सामने क्या है, सिंपल सा six six seven into two into six है, डिवाइड बाई टू ट्वेंटी फाइव है, कोई भी डेसिमल नहीं है, सिर्फ मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन खेल हो जाता है यहाँ पर, है कि नहीं। तो उसमें ही सिर्फ वक्त लगेगा आपको, डेसिमल कंफ्यूजन नहीं है, पावर कंफ्यूजन कुछ नहीं है। पावर यहाँ पर अगर आप निकालोगे ten power forty one divide by ten power twenty, forty one minus twenty हो जाएगा। डिवीजन में पावर सब्ट्रैक्ट होते हैं, मल्टीप्लिकेशन में ऐड होते हैं, तो आपने फोर्टी वन को ट्वेंटी से माइनस कर दिया तो आपको बच गया टेन पावर ट्वेंटी वन। तो आपकी वैल्यू फाइनल टेन पावर ट्वेंटी one या तो जो भी आपकी वैल्यू आएगी पहले डेसिमल में लिखना है आपको, ठीक है। तो आप क्या करोगे, sixty six sixty seven into two into six करोगे, उसके बाद टू ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर दोगे। Whatever the value comes in, I think it should be somewhere about ten या तो फिर भाई नहीं कुछ ना, हाँ three point five five seven into ten point twenty two newton, thirty five something आपकी वैल्यू आएगी, थ्री पॉइंट फाइव फाइव सेवन हो जाता है, ठीक है। तो याद देखो यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझो, कॉन्सेप्ट क्या है यहाँ पे, कॉन्सेप्ट यहाँ पे सिंपल है, पावर्स को अलग से सॉल्व करो, डेसिमल्स को निकाल कर पावर्स को सॉल्व करो, ताकि आपका मल्टीप्लिकेशन डिवीजन ईजी हो। डेसिमल्स का मल्टीप्लिकेशन और डेसिमल्स का डिवीजन डिफिकल्ट होता है, इसलिए पावर्स को ही आपके डेसिमल से उठा लो, ठीक है, बढ़िया। अब आगे बढ़ते हैं to this question which is one of the toughest questions, और I would say the toughest question of this entire chapter in this NCERT exercise. लेकिन है ये बहुत ईजी, मैं अब करके दिखाता हूँ, आपको लगेगा कि सर इतना ईजी था ये। हाँ देखो कैसे करते हैं इसको, ठीक है, ध्यान से देखना। अब a stone is allowed to fall from the top of a tower hundred meter high and ठीक है, तो एक स्टोन को एक टावर के ऊपर से छोड़ा जा रहा है और ये टावर की हाइट कितनी है, टावर की हाइट दी गई है भाई सौ मीटर है, छोड़ा जा रहा है, ड्रॉप किया जा रहा है, फेंका नहीं जा रहा। तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी, इस स्टोन की इनिशियल वेलोसिटी होगी जीरो। कूल है, ठीक है। अब बताया जा रहा है कि जब ये छोड़ा जा रहा है, at the same time another stone is projected vertically upwards from the ground. उसी वक्त जब ये छोड़ा जा रहा है उसी वक्त एक ऑब्जेक्ट को नीचे से फेंका भी जा रहा है with an initial velocity of 25 metres per second. अब हमें यह बताना है कि ये दोनों कब और कहां पे मिलेंगे एक दूसरे से, कब और कहां पे ये दोनों एक दूसरे से मिलेंगे। मान लो जब स्टोन ऊपर से गिर रहा है ना, मान लो कि भाई उसने x displacement, x, x distance travel कर दिया, ठीक है, ऊपर से x distance travel कर लिया, ये डिस्टेंस पे आपके ऑब्जेक्ट से मिल रही है, दोनों ऑब्जेक्ट यहां पे मिल रहे हैं x distance के बाद, ठीक है, अज्यूम कर लो x distance पे है, तो ये आ, नीचे से कितना डिस्टेंस बच गया फिर भाई, भाई ये पूरा हंड्रेड है, x distance पे मिल रहे हैं, तो हाइट कितनी हो गई हंड्रेड माइनस एक्स, है ना, ऊपर से उसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो हंड्रेड माइनस एक्स बच जाता है। क्लियर है, ठीक है। तो हमें निकालना है when and where, तो बेसिकली हमें ये इंटरसेक्शन का टाइम निकालना है और ये एक्स निकालना है। So we need to find out x and we need to find out time. दो वेरिएबल्स हैं तो दो इक्वेशन बनेंगे, दो वेरिएबल्स को एक इक्वेशन से सॉल्व नहीं किया जा सकता, आपको पता है, है ना। तो दो वेरिएबल से दो इक्वेशन बनेंगे। अभी इक्वेशन कौन कौन से होंगे यार, ट्राई आउट करते हैं, कुछ ना कुछ तो बन ही जाएगा, ठीक है। अब लेकिन मुद्दा यहाँ पे कि एक ही दो वेरिएबल है, दो इक्वेशन बनने चाहिए। इन दोनों इक्वेशंस में आपको डिस्प्लेसमेंट और टाइम होना चाहिए, तभी तो ना भाई दो वेरिएबल से दो इक्वेशन से आपको आपको t और x की वैल्यू मिलेगी, नहीं तो कैसे होगा। तो ऐसा कौन सा इक्वेशन ऑफ मोशन है जिसमें आपका डिस्प्लेसमेंट और टाइम दोनों होता है? Uh, v is equal to u plus a t, उसमें डिस्प्लेसमेंट नहीं है, टाइम है। तीसरा में v square minus u square is equal to two a s, उसमें डिस्प्लेसमेंट है, टाइम नहीं है। सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन। तो अगर आप पहले ऑब्जेक्ट के लिए, ठीक है, फॉर दी फर्स्ट ऑब्जेक्ट के लिए अगर आप second equation of motion apply करोगे, that is s is equal to u t plus half g t square का इस्तेमाल करोगे, तो क्या आएगा? डिस्प्लेसमेंट तो भाई x है यहां पर, ठीक है, ऑब्जेक्ट x डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है मिलने से पहले, u तो जीरो है तो ut जीरो हो गई, प्लस हाफ, ऑब्जेक्ट नीचे गिर रहा है तो g को मैं टेन मानूंगा, पॉजिटिव टेन, और t स्क्वायर मेरे को पता नहीं, टाइम मेरे को नहीं पता, ठीक है। तो यहां पे कितनी वैल्यू हो गई, मेरी वैल्यू आ गई x is equal to ten by two five t square. मेरा फर्स्ट इक्वेशन बन चुका है। अब यही इक्वेशन मैं सेकंड ऑब्जेक्ट के लिए भी अप्लाई करूंगा, ठीक है। तो let's apply it for the second object. For second object same चीज अप्लाई करेंगे, ठीक है। अब सेकंड ऑब्जेक्ट का भाई डिस्प्लेसमेंट कितना है, hundred minus x, okay, equal to initial velocity twenty five है, twenty five t u t plus half g t square. यहां पर acceleration due to gravity negative लेनी है आपको क्योंकि ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ जा रहा है। छोटी छोटी चीज है जो मार्क्स कट जाएंगे आपकी, इक्वेशन बना लोगे लेकिन गलत जवाब आएगा, है ना। तो half minus ten into t square, तो क्या वैल्यू आएगी, hundred minus x is equal to twenty five t minus five t square. ये बन जाता है आपका सेकेंड इक्वेशन। तो आपके सामने दो इक्वेशन आ गए, equation number one x is equal to five t square, equation number two hundred minus x is equal to twenty five t minus five t square. अब क्या करना है आपको, फर्स्ट इक्वेशन को सेकंड इक्वेशन से सब्ट्रैक्ट करना, ठीक है, सिंपल। या तो आप ऐड कर दो, कोई इशू नहीं है, इक्वेट कर दो, first equation plus second equation, ठीक है। तो हम क्या करेंगे यहां पर, first equation plus second equation. तो फर्स्ट इक्वेशन में लेफ्ट हैंड साइड पे क्या है भाई, x प्लस सेकंड इक्वेशन में हंड्रेड माइनस एक्स है, है ना। देख लो आप यहाँ पर, यहाँ पर एक्स है और यहाँ पर हंड्रेड माइनस एक्स है, ठीक है, बराबर, ओके। अब राइट हैंड साइड पे क्या है, राइट हैंड साइड में पहले इक्वेशन में फाइव टी स्क्वायर है और यहाँ पर twenty five t minus five t square है। तो five t square plus twenty five t minus five t square, अब देखो आप एक्स एक्स कितने प्यार से कट गया, और देखो कैसे five T square five T square भी इतने प्यार से कट गया। बचा क्या? बचा आपका 100 is equal to twenty five T. और देखो भाई सिर्फ एक वेरिएबल बच गया अब इस इक्वेशन में। So t will be equal to 100 by twenty five और t की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 4 सेकेंड्स। यानी कि आपको एक वेरिएबल का जवाब मिल चुका है कि 4 सेकेंड जब ऑब्जेक्ट को छोड़ दिया जाएगा ऊपर से और नीचे से फेंक दिया जाएगा, चौथे सेकंड में दोनों एक दूसरे से इंटरसेक्ट करेंगे। अब x की वैल्यू कितनी है? अब आप क्या करना भाई, इसको मान लो तीसरा इक्वेशन। अब इस तीसरे इक्वेशन को पहले इक्वेशन में डाल दो, फाइव टी स्क्वायर वाले में x आ जाएगी, है ना, पुटिंग 3 इन 1, ठीक है। So x is equal to five t square, five into t कितनी है भाई, चार, चार का स्क्वायर सोलह, तो सिक्सटीन फाइव ज़ा एटी मीटर्स। यानी कि आपका ऑब्जेक्ट 80 मीटर ऊपर से और 80 और ये नीचे से फिर कितना हुआ, 20 metre. So your object, both the stones will meet at 20 meter height from the ground and 80 meters height from the top. Easy था ना? बस वही बात है कि रास्ता पता नहीं होता करने के लिए। जब आपको रास्ता पता चलेगा ना, आप कुछ भी कर लोगे, मेरे को पता है। तो ये मैंने रास्ता दिखा दिया आपको। जब भी ऐसे सवाल आए जहां पर मल्टीपल केसेस हैं, दो इक्वेशंस बन जाएंगे, दो वेरिएबल बन जाएंगे, उनको थोड़ा सा एक्सप्लोर करिए, करने की कोशिश करिए, ठीक है, बढ़िया। तो भाई 17 सवाल हो गया। अब इसके बाद सारे इजी सवाल, इसके बाद जो भी है सब ईजी है। A ball thrown up vertically returns to the tower after 6 seconds, thrower after 6 seconds, find the velocity which it was thrown up. तो ये सब इजी हो गया है ना, इस उससे टफ अभी बाकी सब इजी लगेगा। एक ऑब्जेक्ट को ऊपर फेंका हमने, ऊपर जाकर वापस आया तो टोटल 6 सेकंड लगे। आपको बताना है कि किस वेलोसिटी से इसको फेंका गया था। बहुत लड्डू सवाल, इसको कंफ्यूजन नहीं, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं करना। देखो ऊपर जाकर वापस आने में 6 सेकंड लगे तो सिर्फ ऊपर जाने में कितना वक्त लगेगा, 3 सेकंड। ऊपर जाने में 3 सेकंड, आने, आने में 3 सेकंड, ठीक है। इनिशियल वेलोसिटी हमें निकालनी है और मैक्सिमम हाइट पे वेलोसिटी तो 0 होती है, और ऊपर जाते वक्त आपको पता है कि भाई एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी आप माइनस टेन ले ही सकते हो, या तो 9.8 ले लो, जो भी आपको ले लो। आप कैलकुलेट करो, आप पहला कौन सा इक्वेशन इस्तेमाल करोगे यार, इसमें टाइम तो दिया गया है आपको, तो can find out v is equal to u plus a t, उसी से निकाल सकते हो। So v is equal to u plus a t का इस्तेमाल करोगे आप, तो यहाँ पर फाइनल वेलोसिटी तो जीरो है क्योंकि आप सिर्फ ऊपर जाने का वेलोसिटी मान रहे हो, हाइट मान रहे हो। और क्या निकालना है आपको, यहाँ पर आपको u निकालना है। So u becomes equal to minus g t, ठीक है। माइनस जी कितनी है आप ले लो, चलो भाई माइनस नाइन पॉइंट एट ले लो आप, आपको कंफ्यूजन है कि 10 लेना कि 9.8, आप 9.8 ले लो, वो ज़्यादा बेटर है। टाइम कितना है भाई, 3 सेकंड, तो नेगेटिव पॉजिटिव हो गया, तो nine point eight into three, eight three ज़ा twenty four, two carry, nine three ज़ा twenty seven, twenty nine point four metres per second आपकी वैल्यू आ जाती है, एक ही खत्म। B the maximum height it reaches, maximum height it reaches भाई निकाल दो आपके, you know S is equal U T plus सही, वो तो ईजी है, या तो V square minus U square से निकाल दो, कैसे भी आपको निकालना निकाल सकते हो। तो चलो निकाल देते हैं हमारे, uh, मैक्सिमम हाइट भी, किससे निकालें, hmm, ज़्यादा इजी कैलकुलेशन कौन सा होगा, मेरे ख्याल से वो वाला होगा, है ना, थर्ड इक्वेशन वाला, v square minus u square is equal to two g h. H निकालना है, ये वी स्क्वायर जीरो है तो minus u square by two g, ठीक है। आप वैसे सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन से भी निकाल सकते हो, ठीक है। So, uh, h will be equal to minus u कितना निकाला हमने, 29.4, uh, into 29.4 divided by two into minus nine point eight, और 9.8 जाता है ये तीन बार, तो h will be equal to, और इसे दो से भी आप काट सकते हो, सो टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, तो fourteen point seven into three, seven three ज़ा twenty one, two carry, four three ज़ा twelve, twelve plus two fourteen, one carry, three one ज़ा थ्री प्लस वन फोर, तो आपकी वैल्यू आ जाती है 44.1, अ, मीटर्स आपकी वैल्यू आ जाती है मैक्सिमम हाइट की। अब आखिरी क्या निकालना है, इट्स पोजीशन आफ्टर 4 सेकेंड, 4 सेकंड के बाद इसकी पोजीशन निकालनी है, जो अगेन इजी है और आप निकाल सकते हो आपके सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन से, ठीक है। जो होगा s is equal to, uh, U T plus half A T square, G T square कर लो, ठीक है। तो चौथे सेकंड पे इसको करने के दो तरीके हैं। चौथे सेकंड पे क्या हो रहा है, देखो 3 सेकंड लग रहे हैं ऊपर जाने के लिए, चौथे सेकंड में ऑब्जेक्ट नीचे आ रहा होगा, है ना। ये बहुत लोगों के दिमाग में नहीं ट-, टपकता है और सीधा वो टी 4 सेकंड डाल के निकाल देते हैं, जो गलत आएगी वैल्यू, हाइट फिर वहां पे गलत आएगी, ठीक है। आप ऊपर, क्योंकि सिर्फ ऊपर नहीं जा रहा ऑब्जेक्ट, ऊपर जाके नीचे भी आ रहा है, ठीक है। 3 सेकंड लगे ऊपर जाने में और 1 सेकंड लग रहा है नीचे आने में, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग से खेलना है। <coughs> ऑब्जेक्ट गया ऊपर, अब नीचे आ रहा है। इस हाइट पे अगर इसकी वेलोसिटी 0 थी, फाइनल वेलोसिटी मेरे को नहीं पता, चौंतीस एक सेकंड मतलब ऊपर जाने के लिए 3 सेकंड लगे, 1 सेकंड और लगे उसको नीचे आने के लिए, 3 सेकंड पहुंचा, 1 सेकंड में नीचे आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे टाइम 1 सेकंड है, यू जीरो मेरे को पक्का है, और मेरे को निकालना क्या है, मेरे को निकालना है आ, भाई इट्स पोजीशन आफ्टर 4 सेकंड, चौथे सेकंड पे क्या पोजीशन है इसका जमीन से, जमीन से क्या पोजीशन है। तो भाई जमीन से क्या पोजीशन है, मतलब टोटल हाइट तो 44.1 मीटर है, ठीक है। आ, अब ऊपर से मान लो कि भाई आ, ये जो x है मेरे को पता नहीं, मेरे को वो x से निकालनी है, कैसे निकालूं मैं दोबारा यार, यहाँ पे दो इक्वेशन ऑफ मोशन बन जाते हैं, या तो फिर आप सिंपल तरीके से s is equal to U T plus half A T square करो, आपको वैल्यू आ जाएगी, डिस्प्लेसमेंट सीधा निकल जाएगा। जैसे यहाँ पर u, आप यहाँ पे u is equal to 0, u मान सकते हो 0, तो s की वैल्यू कितनी आ जाएगी, क्योंकि आप सिर्फ उस केस को दे रहे हो ना, you just take that particular case जब वो एक सेकंड ऊपर से आ रही है, तो ये 0 हो गया, हाफ जी तो पॉजिटिव है इंटू 9.8 क्योंकि ऑब्जेक्ट नीचे आ रही है, टाइम कितना है भाई, एक सेकंड लग रहा है, एक सेकंड का मैं ले रहे हैं, पूरा 4 सेकंड नहीं ले रहे, सिर्फ एक सेकंड ले रहे हैं हम, तो 1 का स्क्वायर। दिमाग से बोलोगे तो बराबर आपको s की वैल्यू आ जाएगी two into nine, two nine point eight divide by two, जो होता है आपका, अ, four point nine, four point nine metres. दिमाग लगाओगे तो सब हो जाएगा भाई साहब।
वरना आप क्या करोगे, चार सेकंड डालकर करोगे जो वैल्यू गलत आएगी आपको। तीन सेकंड ऊपर जाने में लगे, एक सेकंड नीचे आने को लग रहा है, ठीक है। तो ये सारे वैल्यूज आपके हो चुके हैं। वो was a very good question by the way, so I hope आपने ट्राई किया होगा। ये आज का आखिरी सवाल है बच्चों, क्योंकि इसके बाद का जो ट्वेंटियथ क्वेश्चन है वो आप लोगों के लिए होमवर्क होने वाला है। आज हमने सारे सवाल कर लिए एनसीईआरटी के। Let me look at the time and guess what we have done in almost in an hour, and I am absolutely proud of myself to do this in an hour. बीस सवाल एक घंटे में करना is not a small job. बीस सवाल एक घंटे में करना is a not small job for you also. Thank you so much for staying with me throughout the session. और जरूरी नहीं है कि आपको पूरा सेशन देखना है, जहां पे जिस सवाल में आपको डाउट आता है कर नहीं पाते हो वो सवाल देख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। In what direction does the buoyant force on an object immersed in a liquid act? Buoyant force is always an upward force. It always acts on the object in the upward direction. Gravitational force is always a downward force, it down, uh, acts in downward direction. Buoyant force is always acts on the upward direction. पानी के ऊपर की तरफ, ठीक है। बीसवां सवाल ये रहा आपके सामने, ये है आप लोगों के लिए आज का होमवर्क। कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा कि भाई साहब आज का सेशन कैसा लगा, और यही सेशन आपको motion, force and laws of motion, work energy power और साउंड के लिए चाहिए कि नहीं, और इस सवाल का जवाब भी आना चाहिए। बहुत सारा मेहनत हमारा टीम कर रहा है आप लोगों के लिए, आई होप आप लोग वो देख पा रहे हो, तो उनके लिए ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। और शेयर जरूर करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन बच्चों। Until we next time, this is Abhishek signing off for today. Enjoy your life, stay home, stay safe and stay strong, and thank you so much for watching this video. अगले धमाकेदार सेशन तक पीस पीपल।